शाम जिनकी नए झगड़ों में फसादों में कटी, रात बस खुदकुशी करने के इरादों में कटी, ऐसे कमबख्तों को मरने से बचा लूं तो हंसूं।
भारत में रहना है तो भारत से प्यार करो, नहीं इस भारत से मुख मोड़ जाइए। जिस मुल्क के रिवाज रीति नीति हो पसंद, उस मुल्क से ही नेज नाता जोड़ जाइए।
एक राजा ने मांग भरी फिर मेरा मस्तक फोड़ दिया, एक राजा ने मांग भरी फिर मेरा मस्तक फोड़ दिया, पांच साल वाला गठबंधन दस महीने में तोड़ दिया।
सुलझा विवाद श्री राम जन्मभूमि वाला बन रहा मंदिर है जय सिया राम की। नाच नर नारी झूम धरती को चूम चूम, देवगण बोले जय जय अयोध्या धाम की।
तुमने गोकुल की गोपियों से अगर प्रेम का व्याकरण पढ़ा,
क्या बात है, क्या बात है। क्या कहने, क्या
फर्क नहीं होता है राजा और भिखारी में, दोनों की सांसें काटी हैं समय की तेज कटारी ने।
भारत के नौजवानों भारती पुकारती है, भेदभाव छोड़कर साथ साथ आइए। दांव पे लगी है फिर भारती की लाज, आज सिंहनाद कर सोए राष्ट्र को जगाइए।
दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर प्रवीण शुक्ल आपको प्रणाम करता हूं। सतमोला कवियों की चौपाल में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। अभी
मैं तेरे बच्चे का बाप बनने वाला हूँ, ये देख।
ओ बुद्धू, एक गैस से भरा गुब्बारा अपनी माँ को दिखाइयो।
लाइफ में कुछ बातों का पचना बहुत मुश्किल
और जब हो साथ सतमोला और उसका चटपटा टेस्ट, तो हर चीज पचेगी आसानी।
Satmola celebrates the release of Fukrey 3 in theaters near you.
जितना जी में आए खाओ, बस खाते ही खाते जाओ, डरने की क्या बात है जब सतमोला साथ है। टेस्ट है इसका सबसे निराला, हर दिल पर जादू कर डाला, स्वाद स्वाद में जमकर खाया, सतमोला ने खूब बचाया।
खाने से डरता है क्या?
सतमोला।
नमस्कार, सतमोला कवियों की चौपाल में आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। सतमोला कवियों की चौपाल, आपकी अपनी चौपाल। सतमोला कवियों की चौपाल ये 20 वर्ष से निरंतर चल रहा काव्य अनुष्ठान है, काव्य अविरल यात्रा है।
और ये 15 अगस्त 2004 को प्रारंभ हुई थी और इस ये जो यात्रा है ये अनंत है, इसका कोई अंत नहीं है। सतमोला कवियों की चौपाल का परम सौभाग्य है कि आज हमारे बीच में उपस्थित हैं डॉक्टर रुचि चतुर्वेदी। डॉक्टर रुचि चतुर्वेदी भक्ति काव्य की एक ऐसी माइलस्टोन है, एक प्रखर हस्ताक्षर है कि आज जहां जितनी भी गीत गीतकारा कवित्री हैं उनमें प्रमुखता के साथ यदि नाम लिया जाता है डॉक्टर रुचि चतुर्वेदी का हो, चाहे वो कृष्ण की भक्ति हो, चाहे वो राम की भक्ति हो, चाहे वो शिव तांडव हो, सब पर उन्होंने प्रखर गेयता की दृष्टि से अपने अमिट हस्ताक्षर किए हैं। ऐसी डॉक्टर रुचि चतुर्वेदी का हम पुनः हम स्वागत करते हैं, सम्मान करते हैं। डॉक्टर रुचि चतुर्वेदी।
भगवान श्री कृष्ण के चरणों में अपने प्रेम को समर्पित करते हुए राधा रानी के भाव कुछ इस प्रकार रहे होंगे। एक गीत समर्पित है। प्रेम तुलसी के तल से सजी राधिका, प्रेम तुलसी के दल से सजी राधिका, हर निधि वन बसी कृष्ण के पाखुरी, एक उंगली पे गिरिराज को धर लिया, एक उंगली पे गिरिराज को धर लिया, दस की दस उंगलियों से बजी बांसुरी, प्रेम तुलसी के तल से सजी राधिका। क्या कहती है? कृष्ण राधा को सरगम सुनाते रहे, कृष्ण राधा को सरगम सुनाते रहे, सुनते सुनते मगन तन तमूरा हुआ, प्रीत पावन हुई प्राण दीपक जले, तृप्ति के भावले मन मयूरा हुआ, नैन ने नैन से ही समर्पण किया, नैन ने नैन से ही समर्पण किया, आंसुओं ने मगन हो भरे आजुरी, एक उंगली पे गिरिराज को धर लिया, दस की दस उंगलियों से बजे बांसुरी, प्रेम तुलसी के तल से सजी राधिका।
भगवान श्री कृष्ण की मुरलिया राधा रानी के पास है और आतुरता में दौड़ पड़ते हैं मिलने के लिए। जल्दबाजी में खौलती हुई खीर पी लेते हैं, लेकिन उस अमर प्रेम को प्रणाम कि छाले उनके हृदय में नहीं, राधा रानी के हृदय में देखने को मिलते हैं। मन ही मन कृष्ण ने जो किया याद तो, मन ही मन कृष्ण ने जो किया याद तो, दौड़ी राधा बसुरिया संभाले हुए, पी गए कान्ह जब खोलती खीर को, तो हृदय राधिका जी के छाले हुए, मिलके एक प्राण दोनों हुए इस तरह, मिलके एक प्राण दोनों हुए इस तरह, नभ से मिलती है जैसे धरा माधुरी, एक उंगली पे गिरिराज को धर लिया, दस की दस उंगलियों से बजी बांसुरी, प्रेम तुलसी के तल से सजी राधिका। भगवान श्री रामलला विराजमान के चरणों में प्रणाम। 500 वर्षों की तपस्या के बाद राघवेंद्र सरकार अपने धाम में विराजित हुए हैं। सबने अपने घर में दीप जलाए, समस्त विश्व ज्योतिर्मय हुआ। क्या भाव थे, समर्पित करती हूँ और भगवान श्री राम के चरणों में प्रणाम करती हूँ। अपने घर में उस दिन मिलकर शंख बजाया, अंगना अंगना द्वारे द्वारे दीप जलाया। जिस दिन राम लला अपने नवग्रह आए हैं, जिस दिन तीनों लोक सतत जय जय गाए हैं, बिछाए राह राह में फूल प्रभु निज धाम आ गए हैं, हमारे राम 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 आ गए हैं। अवधपुरी का धाम सत्य है, जैसे सुबह शाम सत्य है, याम सत्य है, गाम सत्य है, केवल एक ही नाम सत्य है, प्राणों का ये गाम सत्य है, धरती यह निष्काम सत्य है, जीवन यह अविराम सत्य है, जय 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 श्री राम सत्य है।
जग को गीत सुनाते अपने गांव आ गए हैं, हमारे राम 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 आ गए हैं। और अपने अपने घर को सजा दीजिए। अब भगवान श्री राम जब सम, संपूर्ण विश्व में एक नाम व्याप्त है, जब भगवान श्री राम आ चुके हैं धराधाम पर, तब अपने अपने द्वार को सजाइए, अपने आंगन को सजाइए। तब कहती हूँ, राह सजा दो, द्वार सजा दो, अपना यह परिवार सजा दो, सांसों का हर तार सजा दो, शोणित का संचार सजा दो, हृदय धरा वह प्यार सजा दो, नदियों की जलधार सजा दो, हृदय प्राण के तार सजा दो, पूरा यह संसार सजा दो। राम नाम धर कर श्री हरि सुख नाम आ गए हैं, हमारे राम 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 आ गए हैं। जय जय श्री राम।
वेली के लाल। आपने सुना डॉक्टर रुचि चतुर्वेदी के भक्ति काव्य को, जिस टाइम वो अपना कवित गा रही होती हैं, मैं पढ़ना नहीं, जब वो गा रही होती हैं तो ऐसा लगता है सरस्वती की वीणा झंकृत हो रही हो। और अब मैं आमंत्रित करना चाहता हूं, मेरा बड़ा परम सौभाग्य है, बहुत अच्छे श्रेष्ठ साहित्यकार, प्रधानमंत्री कार्यालय में आप विशेष निदेशक हैं, डायरेक्टर, स्पेशल डायरेक्टर हैं सुरक्षा मामलों के। आप आर्म्ड फोर्स और न्यूक्लियर वेपन्स हैं उसके बारे में भी आप दक्षता रखते हैं, उच्च कोटि का आपका प्रशिक्षण प्रशिक्षण है। और साथ ही साथ ये तो आपकी जो नित्य प्रति आपकी सेवा है उच्च पदस्थ, वो तो है, वो जानकारी देना अनिवार्य था, लेकिन साथ साथ एक मैं जानकारी देना चाहता हूं कि आप उच्च कोटि के साहित्यकार हैं, आप कवि मना भी हैं। ऐसे कवि मना मेरे साथी प्रोफेसर डॉक्टर विशाल देवराज सिंह जी आज हमारे बीच में सतमोला कवि चौपाल में उपस्थित हैं, जहां जोरदार तालियों के साथ हम उनका स्वागत करें।
धन्यवाद। ये बहुत बड़ा कविता का मंच है और अभी जिन जिन कवियों को हमने सुना तो मन आह्लादित है, प्रसन्न है। मेरे साथी यहाँ पर बैठे हुए हैं, प्रवीण जी हैं, पांडे जी हैं। मैं आपके जितना बड़ा साहित्यकार तो बड़ा साहित्यकार तो हम बाबा तुलसी के बाबा तुलसी को कहते हैं, कालिदास जी को कहते हैं। हम उनके बस समझ लीजिए छोटे मोटे चेले चपाटे हैं <laughs> जो कभी कभी कुछ गुनगुना लेते हैं।
अरे नहीं,
और ये बहुत बड़ा भाग्य है हमारा कि हम इस पावनी धरा पर हमने जन्म लिया। माँ भारती की रक्षा करते हुए, माँ भारती के लिए कार्य करते हुए जितनी प्रसन्नता हमें होती है, तो इससे बड़ा कोई उत्सव नहीं है और इससे बड़ा कोई वैलेंटाइन डे भी नहीं है।
बिल्कुल। हम्म हम्म
<laughs> ठीक है, हमारे लिए हमारा कार्य ही उत्सव है, हमारी जो जिम्मेदारियां हैं यही हमारे लिए आने वाली पीढ़ियों को प्रेरणा देती रहेंगी।
हम्म
तो मैं कुछ पंक्तियां मेरी, कुछ पंक्तियां मैं कभी-कभी बाकी कवियों की भी कुछ बीच-बीच में सुना देता हूं, तो बुरा मत मानिएगा, ठीक है।
स्वागत। हम्म नहीं नहीं आप
तो हम कभी शाम के संजोग में बैठे हुए थे और उस समय पे हमने सुना कि ये दर्द भरी लय में किसने माहिया गाया,
आहा हा
ये दर्द भरी लय में पता नहीं किसने माहिया गाया, आंखें नहीं थी नम फिर भी दिल भर आया।
आहा हा
और वीर रस की कविता जो सुनाई तो मैं वही सुनाऊंगा, मैं एक गीत सुनाऊंगा, पर उसके पहले एक चार पंक्तियां जो हैं।
स्वागत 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 स्वागत।
मैं निमंत्रण नहीं दूंगा कृष्ण के अवतार को, मैं निमंत्रण नहीं दूंगा कृष्ण के अवतार को, जानता हूं मैं बहुत कुछ महाभारत के सार को।
हम्म वाह हा
मैं निमंत्रण नहीं दूंगा कृष्ण के अवतार को, जानता हूं बहुत कुछ मैं महाभारत के सार को। और शतरानी है वो, शतरानी है वो युद्ध की रणनीतियों को जानती है। मैं मां भारती का वर्णन कर रहा हूं यहां पर, लिहाज कीजिएगा।
हाँ हाँ
शतरानी है वो, शतरानी है वो युद्ध की रणनीतियों को जानती है, मातृभूमि के बैरियों को मां भी बैरी मानती है।
आहा हा
और अब मैं सुनाता हूं उन सारे दिव्य पुरुषों के नाम, मेरी एक छोटी सी गीत संकल्पना सुनिएगा और पसंद आए तो जरूर बताइएगा जी।
स्वागत स्वागत। अरे बिल्कुल बिल्कुल
तो गीता में जितनी श्रद्धा है मेरी, तो उसके ऊपर मैंने लिखा था कि गीता में श्रद्धा जितनी देव की और प्यार तिरंगे से जितना, गीता में श्रद्धा जितनी देव की और प्यार तिरंगे से जितना, इसी रंग को मन में धारे फांसी चढ़ कोई बोला, देश धर्म पर मर मिटने को रंगो बसंती फिर चोला।
हम्म स्वागत। आहा हा हा वाह वाह वाह।
वाह वाह।
आशा का स्वर्णिम रंग डालो, काले तन पर काल के है। तो इसके बाद उद्धृत करता हूं मैं अपनी कविता के मुख्य पंक्ति को कि ऐसे कई सारे नौजवानों को इस माँ भारती ने जन्म दिया, कई सारी वीरांगनाओं को जन्म दिया और इन ऋषि मुनियों की भूमि रही, बुद्ध की रही, कई राजाओं की रही और इन सबों ने मिलकर इस माँ भारती को अजय बनाया, विक्रमी बनाया।
स्वागत स्वागत।
ये धरती जो है ऋषि मुनियों की है, उतनी ही वीरों की है, कवियों की भी है। तो इस सबके ऊपर में एक महापुरुष का अवतरण हमारे यहाँ पर हुआ और उन्होंने गीता की जितनी ही मूल्यवान किताब जो है वो हम सबको प्रेरणा स्रोत में दी, जिसका नाम है भारतीय संविधान।
आहा हा
तो मेरी जितना श्रद्धा गीता गीता पर है, उतनी मेरी श्रद्धा जो है इस भारत के संविधान पर है। तो जब डॉक्टर बी आर अंबेडकर के साथ में वहाँ पर बहुत सारे लोग जिन्होंने जन्म लिया और उस कमेटी के मेंबर थे, और जब ये भारतीय संविधान की रचना हुई तो इसके पहले बहुत कुछ प्रथाएं थी जो कुप्रथाएं थी वो चल रही थी, और बाबा साहब ने और इन लोगों ने मिलकर जब भारत का संविधान बनाया तो आज आप देखते हैं कि भारत की राष्ट्रपति जो है वो एक आदिवासी समाज से आती हैं, लेकिन वो उस पद पर आसीन है जहाँ पर कोई भी मजहब या कोई भी रिलेशन, वो भारत की प्रथम नागरिक है। इस नाते हम उनका सम्मान करते हैं, महामहिम कहते हैं, और ये जो उनको मिला है ये भारतीय संविधान की देन है। तो मैं उसी संविधान के युग पुरुषों को और संविधान के निर्माताओं को मैं चार पंक्तियां प्रस्तुत करता हूं जी।
स्वागत।
खंडरों में खोए थे भाग हमारे,
आहा वाह, अरे वाह, क्या गला है प्रधानमंत्री जी का।
खंडरों में खोए थे भाग हमारे, जल उठे दीप जीवन में मेरे, जल उठे दीप जीवन में मेरे, पल में दीद से राग तुम्हारे, खंडरों में खोए थे बाग हमारे।
आहा अरे वाह, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। क्या सबसे बड़ी बात है कि गेयता की दृष्टि से भी विशाल देव जी आपका मैं कायल हो गया।
जी मैं, मैं आपको और एक पंक्ति इसकी एक स्टांजा सुनाता हूँ। मंदिरों में भी ताले दिए थे, मंदिरों में भी ताले दिए थे, बोलती जुबां में छाले दिए थे, मंदिरों में भी ताले दिए थे, बोलती जुबां पे छाले दिए थे, ये ज़मीं दे गई आज कुछ ऐसा।
आहा दिए थे। हाँ
याद करिए पंद्रह अगस्त का वो दिन।
हाँ हाँ।
ये सुबह दे गई कुछ ऐसा कि पल में मिट गए हैं सारे ये दाग सारे, खंडरों में खोए थे बाग हमारे, खंडरों में खोए थे बाग हमारे।
हम्म हम्म। बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे। बहुत बहुत बहुत। बहुत अच्छे बहुत अच्छे, बहुत
जी धन्यवाद।
धन्यवाद। ये थे हमारे बीच में प्रधानमंत्री कार्यालय पीएमओ से हमारे बीच में पधारे special director professor doctor Vishal Dev Raj Singh ji. और मैं भी अचंभित रहा, मैं तो सोच रहा था कि भाई क्या नाम, आप सतमोला कवियों की चौपाल में हमें शुभेच्छा देंगे, लेकिन जो शुभेच्छा हमें आपकी मिली, ऐसी शुभेच्छा मिली कि आप जिस प्रकार दूध के अंदर पानी जल मिल जाता है, फिर उस जल को अलग करना और दूध को अलग करना बड़ा कठिन हो जाता है। तो आज हाँ विशाल देव जी, आप इस कवियों की बिरादरी में इस प्रकार समाहित हो गए हैं कि अब आप निकल नहीं पाओगे। <laughs> नहीं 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 भैया बिल्कुल, और जहाँ जोरदार ताली के साथ हम उनका बिल्कुल हम उनका स्वागत करते हैं। अब मैं जिनको आमंत्रित करना चाहता हूँ, मैं अगले कवि और विशिष्ट अतिथि की ओर बढ़ रहा हूँ। वह होते हैं देश के प्रखर साहित्यकार और कवि मेरे मित्र doctor JP Pandey ji. Doctor JP Pandey ji, आप निदेशक हैं शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार में। आप उच्च कोटि के साहित्यकार के साथ कवि भी हैं। हमने अनेक विदेश यात्राएँ एक साथ की हैं, जिसमें से भी हाल में हम फिजी में एक साथ थे विश्व हिंदी सम्मेलन में, और वहाँ पर आपके कुछ पुस्तकों, दो तीन पुस्तकों का आपका लोकार्पण केंद्रीय राज्य मंत्री मुरलीधरन जी और केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय सिंह जी ने किया था। तो मैं तभी मैं इनके अंदर कवित्व को और इनके साहित्य को पहचान गया था, इसलिए मैंने इनसे आग्रह किया कि आप हमारे सतमोला कवियों की चौपाल में आप पधारें, अपना आशीर्वाद प्रदान करें काव्यात्मक रूप से। जहाँ जोरदार ताली के साथ स्वागत करें डॉक्टर जेपी पांडे जी का।
बहुत बहुत धन्यवाद प्रवीण जी। बहुत अच्छा कार्यक्रम चल रहा है। आरोही जी और देशराज जी ने शानदार कविताएँ यहाँ सुनाई हम लोगों के बीच में। आ, मैं दोनों को बहुत धन्यवाद देता हूँ कि इतनी सुंदर रचनाओं से हम लोगों को अवरू कराया।
स्वागत,
और बात देशभक्ति की हो रही है तो उसी क्रम को आगे बढ़ाता हूँ अपनी पहली कविता के रूप में।
स्वागत,
और हम इस देश के नागरिक हैं, महान देश हमारा भारतवर्ष, और इसलिए हम सुखपूर्वक शांतिपूर्वक अपने घरों में रह पाते हैं कि हमारे देश के सिपाही, हमारे देश के जवान सीमाओं पर दिन रात हमारी रक्षा करते रहते हैं।
स्वागत,
तो ये मेरी कविता जो है, इसका शीर्षक है सियाचिन के शहीद।
स्वागत।
तो हम कुछ दिन पहले सियाचिन में हिमस्खलन से हमारे कुछ जवानों को शहादत हुई थी, उनमें एक जवान कैसा सोचता होगा उस समय पे, तो मेरी कविता उसको समर्पित है,
आपको मैं बीच में एक कार्यक्रम के के बीच में आपको जानकारी देना चाहता हूँ, जो हिम संकलन में अपने जवान गए थे उसमें से हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष सुशील त्रिवेदी जी के दामाद अब जवानों को बचाने के चक्कर में वो भी बलिदानी हो गए थे। हाँ जी।
उन्हीं को समर्पित ये मेरी कविता, सियाचिन के शहीद। सियाचिन की हाड़ कपाती ठंड में सांसें वैसे भी धीरे ही चल रही थी।
हम्म।
सियाचिन की हाड़ कपाती ठंड में सांसें वैसे भी धीरे ही चल रही थी, पैर उठाने को लगानी पड़ रही थी जीवन की सारी संचित शक्ति।
हम्म हम्म। आहा।
पैर उठाने को लगानी पड़ रही थी जीवन की सारी संचित शक्ति, और जम रहा था धमनियों में बहने वाला लहू, और जम रहा था धमनियों में बहने वाला लहू। भारत माता के नारे लगाते हम आगे बढ़ रहे थे, भारत माता के नारे लगाते हम आगे बढ़ रहे थे। भारत तो बोल पाया था मैं जोर से, भारत तो बोल पाया था मैं जोर से, माँ और ता के बीच मेरी जबान अटक सी गई थी, माँ और ता के बीच मेरी जबान अटक सी गई थी, और माँ ही माँ में लंबा खींचता चला गया था, और माँ ही माँ में लंबा खींचता चला गया था, जैसे माँ ने, जैसे माँ ने समेट लिया था मुझे अपनी बाहों में, जैसे माँ ने समेट लिया था मुझे अपनी बाहों में, छिपाने को मुझे संपूर्ण संसार से, छिपाने को मुझे संपूर्ण संसार से, वात्सल्य की समस्त अनुभूतियों के साथ, वात्सल्य की समस्त अनुभूतियों के साथ, और मुझे दिखने लगा भारतवर्ष का मानचित्र, और मुझे दिखने लगा भारतवर्ष का मानचित्र, उसमें उभरती माँ भारती, उसमें उभरती माँ भारती, अस्पष्ट, विशाल और अप्रतिम,
हम्म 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 माँ में माँ। हम्म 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 हम्म
अस्पष्ट, विशाल और अप्रतिम, मेरी अपनी माँ भी दिखी, मेरी अपनी माँ भी दिखी, निहारती मुझे अपलक।
आहा। हम्म
उसने मुझे कराहते देख लिया था, उसने मुझे कराहते देख लिया था, मुझे पकड़ने बढ़ाए थे हाथ अपने, मुझे पकड़ने बढ़ाए थे हाथ अपने, विदीर्ण हृदय करुण क्रंदन, वे विलीन होती सी दिखी माँ भारती में, वे विलीन होती सी दिखी माँ भारती में, मुस्कराती मेरी अबोध बेटी।
हम्म
कल्पना करिए उस जवान को अंतिम समय में क्या दिख रहा है। मुस्कराती मेरी अबोध बेटी बढ़ी थी मेरी उंगलियां पकड़ने, मुस्कराती मेरी अबोध बेटी बढ़ी थी मेरी उंगलियां पकड़ने, अपनी गोल गोल आंखों को टुकुर टुकुर घुमाते और विलुप्त हो गई उसी प्रतिमा में।
दिखी मेरी पत्नी आशा के दीपक जलाए, दिखी मेरी पत्नी आशा के दीपक जलाए मंगल जीवन की कामना में। दिखी मेरी पत्नी आशा के दीपक जलाए मंगल जीवन की कामना में, बेबस लाचार किंतु सजग, बेबस लाचार किंतु सजग, करने अपना सर्वस्व न्यौछावर, करने अपना सर्वस्व न्यौछावर।
आहा।
बाबूजी भी दिखे, बाबूजी भी दिखे अपनी शिक्षाओं को साक्षात होते देखने, बाबूजी भी दिखे अपनी शिक्षाओं को साक्षात्कार होते देखने, गंभीर गर्वित किंतु नतमस्तक, गंभीर गर्वित किंतु नतमस्तक। यह कोई हिमस्खलन नहीं, यह कोई हिमस्खलन नहीं, स्वयं हिमराज द्वारा बनाई सम, हिम समाधि थी।
हम्म हम्म
यह कोई हिमस्खलन नहीं, स्वयं हिमराज द्वारा बनाई हिम समाधि थी अपने वीर सपूत के लिए। उतर आया संपूर्ण संसार पलकों में, उतर आया संपूर्ण संसार पलकों में, सदियां पलों में सिमट गई, चारों ओर धुंधले उजले नम फाए छाने लगे।
हम्म हम्म
उतर आया संपूर्ण संसार पलकों में, सदियां पलों में सिमट गई, चारों ओर धुंधले उजले नम फाहे छाने लगे, और उड़ने लगा मैं, और उड़ने लगा मैं धवल विशाल हिमखंड में, और उड़ने लगा मैं विशाल धवल हिमखंड में, विलीन होने माँ भारती की गोद में, विलीन होने माँ भारती की गोद में।
बहुत अच्छे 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 बहुत ये थे डॉक्टर जेपी पांडे जी, शिक्षा मंत्रालय में आप निदेशक हैं और हमारे बीच में इसमें एक होता है संगीत का एक तरीका होता है।
धन्यवाद, धन्यवाद।
जैसे डॉक्टर रुचि चतुर्वेदी जब की वीणा बज रही थी गले से, तो उसके बाद मैं जिस कवि को बुलाना चाहता हूँ, संगीत का एक सिद्धांत होता है आरोह और अवरोह। तो आरोह होता है चढ़ता हुआ स्वर और अवरोह होता है उतरता हुआ स्वर। तो चढ़ते हुए स्वर के स्वामी और मेरे युवा हस्ताक्षर दास आरोही आनंद जी ओज के प्रखर हस्ताक्षर हैं, उनको मैं दो पंक्तियां से मैं उनको बुलाना चाहूंगा कि खेल रहे हैं फाग जो ना होली के लायक थे, अरे खेल रहे हैं फाग जो ना होली के लायक थे, अरे गद्दी पे बैठे हैं वो जो गोली के लायक थे, गोली के लायक।
बहुत महनीय लोग उपस्थित हैं। मैं कुछ छंद प्रस्तुत करना चाहता हूं और प्रारंभ समाज की उस दृष्टि से करता हूं। मैं सोचता हूं कि हम लोग करवा चौथ मनाते हैं, तमाम चीजें करते हैं, लेकिन सरहद पर कोई खड़ा होता होगा, उससे कोई पूछता होगा कि हे सैनिक, तेरा वैलेंटाइन डे क्या है? तो वो उत्तर देता होगा कि ये सच है ये सच है, फ़िल्मों की कोई लाइन नहीं है, है भावना, फर्जी कोई डिज़ाइन नहीं है।
आहा। हम्म। आहा
सीमा पे खड़े देश के सैनिक ने ये कहा, वर्दी से बड़ा कोई वैलेंटाइन नहीं।
बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत बहुत अच्छे बहुत बहुत अच्छे बहुत बहुत अच्छे।
वर्दी से बड़ा कोई वैलेंटाइन नहीं है। और मैं मातृशक्ति को एक छंद प्रस्तुत करता हूं। हमारे यहाँ खराब प्रचलन चला, कवि का काम शोधन विरेचन का काम है कि लड़की कुछ अच्छा नहीं कर पाते तो उनसे कहते हैं कि चूड़ियां पहन लो। मैं बताता हूं चूड़ियां क्या होती हैं और भारतीय समाज में चूड़ियां क्या होती हैं। चूड़ियां नामर्दी की निशानियां नहीं है साहब, अब अधिकार हित ताड़ती हैं चूड़ियां। जीजा बाई मनु हिमा इंदिरा जी बनकर सारे ही तो विश्व को पछाड़ती हैं चूड़ियां।
आहा।
तो सारे ही तो विश्व को पछाड़ती हैं चूड़ियां। तो कायरों की भांति कभी डरती नहीं है किंतु शेरनी की तरह से दहाड़ती हैं चूड़ियां। रण क्षेत्र में भवानी बनके प्रचंडता से शत्रुओं की छातियों को फाड़ती हैं चूड़ियां।
बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत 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 बहुत।
शत्रुओं की छातियों को फाड़ती हैं चूड़ियां। और राम मंदिर बना, लोग कहते थे कि इस देश का इतिहास पुरुष बाबर है और बाबर का नाम कभी मिटाया नहीं जा सकता। मैं एक छंद पढ़ता हूं कि बाबर का नाम कैसे मिटा, कि बुद्धिजीवी तोलते थे, बुद्धिजीवी तोलते थे बाबर से राम जी को, बुद्धिजीवी तोलते थे बाबर से राम जी को, हर तुलना के परिणाम को मिटा दिया।
हम्म। आहा बहुत अच्छे
भानुकुल भूषण पे छाई थी अंधेरी शाम, खुद जल जल उस शाम को मिटा दिया। तो लोग कहते बाबर का नाम ना मिटा सकोगे, कहने सुनने के हर काम को मिटा दिया।
बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे
और जाकर के देखो, कहने सुनने के हर काम को मिटा दिया। जाकर के देखो कैसे राम जी के बालकों ने, जाकर के देखो कैसे राम जी के लाडलों ने बाबर व बाबरी के नाम को मिटा दिया।
बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे।
बाबर व बाबर व बाबरी के नाम को मिटा दिया। और एक दो छंद रखता हूं। कुछ लोग देश में खड़े होकर के कहते हैं कि देश को बांट दो, देश को काट दो, और आप उनको कितना भी प्रेम से समझाइए वो नहीं समझते। मैं बताता हूं वो कैसे समझेंगे कि भारतीय अखंड को जो खंड खंड चाहते हैं, ऐसे द्रोहियों के झुंड मुंड से मरोड़ दो।
हम्म हम्म। आहा वाह।
भारतीय अखंड को जो खंड खंड चाहते हैं, ऐसे द्रोहियों के झुंड मुंड से मरोड़ दो। मार के विचार में विराजमान गंदगी को नाली वाले केचुओं को गंगा जी में छोड़ दो।
आहा वाह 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 वाह।
मार के विचार में विराजमान गंदगी को नाली वाले केचुओं को गंगा जी में छोड़ दो।
मास्टर मास्टर। जब ताली बजती है तो मास्टर लेकर आओ।
फिर भी जो देशद्रोह का ना उतरे बुखार, संविधान में ये देसी पद्धति भी जोड़ दो। हाथन में लेके लठ सट सट सटा सट, दुष्ट देशद्रोहियों की हड्डियों को तोड़ दो।
आहा बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत
दुष्ट देशद्रोहियों की हड्डियों को तोड़ दो। मैं एक छंद पढ़ता हूं चंद्रशेखर आजाद पर।
स्वागत स्वागत।
मेरे से कभी ईश्वर आए मेरे पास और मांगे तो मैं उनसे क्या मांगूंगा।
कि मुझ पे कभी जो परमेश हो गए प्रसन्न, मुझ पे कभी जो परमेश हो गए प्रसन्न, भारती की भूषित निशानी मांग लाऊंगा। देख देख जिन्हें पेंट गोरों की हुई थी गीली, फिर से दीवानी वो कहानी मांग लाऊंगा।
आहा
तो काले अंग्रेजों से निपटने की खातिर मैं तेवरी तिवारी स्वाभिमानी मांग लाऊंगा।
आहा
भारती पे वारने को, भारती को तारने को शेखर सी फिर से जवानी मांग लाऊंगा।
आहा, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे,
शेखर सी फिर से जवानी मांग लाऊंगा। अंतिम आठ पंक्तियां पढ़ता हूं। बहुत कुछ इस देश में हुआ, बहुत कुछ होना शेष है।
स्वागत।
तब मैं पढ़ता हूं कि अभी राम का सागर तट पर शस्त्र उठाना बाकी है।
आहा,
अभी राम का सागर तट पर, आप लोग सोना जाएं इसलिए पढ़ता हूं, अभी राम का सागर तट पर शस्त्र उठाना बाकी है। अभी हलाहल शंकर को विषपान कराना बाकी है। नरसिंह द्वारा हिरण्यकश्यप का भी फटना बाकी है। बजरंगी के हाथों पूरी लंका जलनी बाकी है। तो अभी गौरी मां पुनः रुद्र चंडी में ढलनी बाकी है। धर्म युद्ध का स्वस्ति वाचन गाया जाना बाकी है। कुरुक्षेत्र में केशव का पांचजन्य बजाना बाकी है। विश्वनाथ को अधर्मियों से मुक्त कराना बाकी है। कान्हा को माखन मिश्री का भोग लगाना बाकी है। तो अभी कान्हा को माखन मिश्री का भोग लगाना बाकी है। तो सोए भारत को गीता के श्लोक सुनाना बाकी है। अभी विश्व में भारत का झंडा लहराना बाकी है।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
अभी विश्व में भारत का झंडा लहराना बाकी है। पुनः बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।
सतमोला कवियों की चौपाल में अभी सुन रहे थे आप ज्येष्ठ और श्रेष्ठ कवियों को मेरे साथ। और सतमोला कवियों की चौपाल में ब्रेक लेने से पहले मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ, जब आपका ये हमारा एपिसोड चल रहा होगा तो उस समय चुनाव सर पे खड़े होंगे, और चुनाव जहाँ भी हों ये लोकतंत्र का महापर्व है। हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी हों अथवा चाहे अपने देश के जितनी भी राजनेता हैं, चाहे वो उनके विचार अलग हो सकते हैं, लेकिन सारे राजनीतिक दलों या विचार अलग हो सकते हैं, वो सब लेकिन अपने हैं। हमें अपने मत का प्रयोग जरूर करना चाहिए। ये नहीं कि हम किसी को अपशब्द कहें, कोई बात कहें, किसी कोई नेता पसंद हो सकता है, कोई नेता पसंद नहीं हो सकता है, लेकिन अगर आप अपनी पसंद के अनुसार आप मतदान नहीं करेंगे तो ये लोकतंत्र के महापर्व में आपकी भागीदारी शून्य रहेगी। लेकिन मतदान के में अपनी भागीदारी, भाग्य, भागीदारी आप अपनी करना चाहते हैं तो करें, लेकिन एक मैं सुझाव जरूर देना चाहूँगा कि आपने मतदान नहीं किया ये भी एक चीज़ है, और आपने मतदान में नोटों का प्रयोग किया वो भी एक चीज़ है। दोनों, आपने मतदान नहीं किया वो भी गलत, और आपने नोटा का प्रयोग किया वो भी गलत है। आपको सकारात्मक कोई जिसको भी आप श्रेष्ठ समझते हैं उसको आप वोट दीजिए। हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी की भी अपील है, हमारे चुनाव आयोग की भी अपील है, ईवीएम पे विश्वास रखें और बटन ज़रूर दबाएं, दबा के आएँ, किसी भी पार्टी को दबा के आएँ। वैसे तो आप जानते ही हैं राष्ट्र सर्वोपरि है। आने वाले महापर्व पर हम मतदान जरूर करें। और सतमोला कवि चौपाल में ब्रेक के बाद मेरे साथ ही जुड़ेंगे मेरे साथी प्रशांत अवस्थी के साथ, प्रबल प्रताप सिंह राणा जी के साथ। और मिलते हैं एक छोटे कमर्शियल ब्रेक के बाद।
मैं तेरे बच्चे का बाप बनने वाला हूँ, ये देख।
ओ फुद्दू, एक गैस से भरा गुब्बारा अपनी माँ को दिखाइयो।
लाइफ में कुछ बातों का पचना बहुत मुश्किल,
और जब हो साथ सतमोला और उसका चटपटा टेस्ट तो हर चीज पचेगी आसानी।
Satmola celebrates the release of Fukrey 3 in theaters near you.
हर पल मस्ती और रंगीन विद सतमोला नमकीन, इससे बेटर है नथिंग। सतमोला नमकीन, डिफरेंट टेस्ट है बेमिसाल, पनीर भुजिया भी कमाल, इसके टेस्ट के सब शौकीन, हाँ सतमोला नमकीन।
सतमोला स्वीट्स एंड नमकीन, इससे बेटर है नथिंग।
हाँ सतमोला नमकीन।
कमर्शियल ब्रेक के बाद में आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने मनपसंद प्रोग्राम सतमोला कवियों की चौपाल में। साथियों, आज किसी भी काम की शुरुआत मुझे आकर्षित करना चाहती है एक ऐसे कवि की ओर जो गोपाल भी हैं, कृष्ण भी हैं और बागी भी हैं। हाँ हाँ बिल्कुल, नैनीताल से पधारे हुए गोपाल कृष्ण बागी जी को अगले कवि के रूप में मैं आमंत्रित करता हूँ।
सभी को प्रणाम।
जी, आपको भी।
श्रृंगारस शंकराचार्य से ज़्यादा अच्छा किसी ने नहीं कहा है।
अरे हाय,
आदि शंकराचार्य की सौंदर्य लहरी है, उससे प्रभावित होकर कुछ मैंने लिखा है, शायद सबको पसंद आए।
हाँ हाँ।
इंद्रधनुष सा कनक किरीट, छाया छुरन सा सिर पर,
हम्म हम्म
संधि कर कृष्ण चतुर्दशी अमावस, उषा काल अंबर पर,
हम्म
रूप चतुर्दशी सी पावन,
हम्म
रूप चतुर्दशी सी पावन, कोटि कोटि चमके तारागन, अर्ध चंद्र सा नीड़ हो जैसे, अर्ध चंद्र सा नीड़ हो जैसे, ठहरा आसमान।
हम्म।
सुंदरता की खान और बागी के प्राण।
आहा, क्या बात है।
सुंदरता की खान और बागी के प्राण।
हम्म हम्म हम्म।
दूसरा पैरा है।
जी, स्वागत है।
सुंदर लाल सी सीमांत सरणी, अरुणिम मुख मंडल सी भरनी, घोर घटाओं बीच में रमनी, उषा काल सिंधूर सी सरणी,
हम्म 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 हम्म
स्रोत प्रवाह तो आधो गमनी, आपका उलट उधर गमनी, ज्ञान सूर्य बहता हो जैसे, अंतर मन किसी योगी योगिनी, ज्ञान प्रवाह महान, सुंदरता की खान और बागी के प्राण।
हम्म। ओहो।
अंतिम पैरा सुनिएगा।
जी।
अद्भुत अटल अराल सी कांति, अरुणिम मुख को छिपाती, मधुलिय कांति युक्त अलकावली, कमल परिहास उड़ाती, सफटिक दांत हैं जो मुस्काएं, अमृत सदिश महक सी आए, सफटिक दांत हैं जो मुस्काएं, अमृत सदिश महक सी आए, अलक अराल सी जो लहराए, निर्गुण ब्रह्म मोहित हो जाए, कैसे बचे इंसान सुंदरता की खान और बागी के प्राण, सुंदरता की खान और बागी के प्राण।
हाँ हाँ। वाह। हम्म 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 हम्म। वाह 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 वाह। हम्म। वाह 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 वाह। बहुत ही शानदार आपने कविता पढ़ी। अभी शायद हम सुन पा रहे थे, आप को मैंने आमंत्रित किया था कि जो लोग इश्क में सफल नहीं होते हैं वो बागी हो जाते हैं, और आपने एक बागी व्यक्तित्व का दूसरा स्वरूप यहाँ पर दर्शाया। लोग बागी होने के बाद में विभिन्न तरीके के गलत कृत्यों को अंजाम देते हैं।
शायद वो एसिड फेंकने जैसी घटनाओं को भी अंजाम देने से नहीं चूकते हैं, परेशान करने से भी नहीं चूकते हैं। अगर प्रेम में प्राप्ति ना हो तो बागी होकर के Sadhna भी की जा सकती है, और वो Sadhna आपके इस कविता में दोनों तरीके से दिख रही थी, चाहे वो शब्द Sadhna हो या स्वर Sadhna हो। हम बागी होकर के कुछ ऐसा करें कि जो व्यक्ति को हमने इजहार किया है, जिसका हमने प्रपोजल दिया है, वो अगर हमें स्वीकार नहीं करता है तो उसको एक बार एहसास होना चाहिए कि हमने किस कोहिनूर को छोड़ दिया है। हम मेहनत करें, हम मशक्कत करें और अपने आप के व्यक्तित्व को निखारें। आइए इस महादेव की शंकराचार्य जी की प्रवृत्ति पर लिखी गई स्तुति को सुनने के बाद में मन काशीमय हो गया, और काशीमय होने के बाद में उत्तराखंड में दूर न जाना पड़े तो उत्तराखंड में ही एक काशीपुर है और काशीपुर चलते हैं। हम बुलाते हैं काशीपुर के प्रतोष मिश्रा जी को आप सबकी जोरदार तालियों के साथ में।
बहुत बहुत धन्यवाद और माँ शारदे को नमन।
जी।
और सतमोला की इस जो मुहिम है इसको मैं बहुत बहुत साधुवाद देता हूँ।
जी।
बहुत अच्छा प्रयास है कवियों के लिए। और मैं सीधा सीधा अभी पीछे राम में वातावरण रहा, बहुत सारे लोगों ने राम पे प्रश्न भी उठाए, तो उसी पे मैंने एक कविता लिखी।
हम्म।
लोगों ने कहा राम है कहाँ, राम किसके है, राम नहीं है। तो मेरी एक कविता है आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ कि राम ही साध्य हैं, राम आराध्य हैं, कि राम ही साध्य हैं, राम आराध्य हैं, राम हैं सारे जग में समाये हुए।
हम्म
राम ही साध्य हैं, राम आराध्य हैं, राम हैं सारे जग में समाये हुए। और राम ही आस हैं, राम विश्वास हैं, कि राम ही आस हैं, राम विश्वास हैं, राम जन भावना को जगाए हुए।
हम्म
और राम किस किस के हैं कि राम अहिल्या के भी, राम अहिल्या के भी, राम कौशल्या के भी, राम अहिल्या के भी, राम कौशल्या के भी, राम सरयू किनारे अयोध्या के भी, राम अहिल्या के भी, राम कौशल्या के भी, राम सरयू किनारे अयोध्या के भी।
हम्म
राम ही लोक हैं, राम परलोक हैं, राम ही लोक हैं, राम परलोक हैं, राम त्रैलोक्य में हैं समाये हुए। और अगला बंद देखें, और राम किसके कि राम केवट के भी, कि राम केवट के भी, राम शबरी के भी, कि राम केवट के भी, राम शबरी के भी, राम रामेश्वरम की गिलहरी के भी।
वाह।
राम के, बहुत आभार, राम केवट के भी, राम शबरी के भी, राम रामेश्वरम की गिलहरी के भी। राम ही प्रेम है, राम अनुराग है, कि राम ही प्रेम है, राम अनुराग है, राम आंचल में माँ के समाये हुए।
वाह वाह।
राम बहुत आभार, आंचल में माँ के समाये हुए। और राम नल नील के, राम सुग्रीव के, राम नल नील के, राम सुग्रीव के, राम मोक्ष प्रदाता थे दस ग्रीव के।
हा हा हा।
राम नल नील के, राम सुग्रीव के, राम मोक्ष प्रदाता थे दस ग्रीव के।
बहुत सुंदर।
राम ही पाप है, राम ही पुण्य है, राम ही पाप है, राम ही पुण्य है, राम हर आत्मा में समाये हुए, राम ही साध्य है। और कविता का आखिरी बंद देखें कि राम इन सबके तो हैं, तो राम और किसके होने चाहिए?
जी।
कि राम तेरे भी हों, राम मेरे भी हों।
हम्म।
जो कहते हैं राम नहीं है उनके लिए है ये कि राम तेरे भी हों, राम मेरे भी हों, राम तेरे भी हों, राम मेरे भी हों, राम हो शाम को और सवेरे भी हों, राम तेरे भी हों, राम मेरे भी हों, राम हो शाम को और सवेरे भी हों।
वाह।
राम ही मंत्र है, राम पूजन भी हैं, कि राम ही मंत्र हैं, राम पूजन भी हैं, राम है फूल पूजा में लाए हुए, राम है फूल पूजा में ला।
वाह।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत ही शानदार आपने राम प्रभु की स्तुति गाई हुई है। आपने राम जी के विभिन्न स्वरूपों से परिचित कराया, राम जी से जुड़ी विभूतियों से परिचित कराया और राम जी के महत्व को बताया। और अगर कोई प्रश्न उठाता है तो उसे भी संकेत दिया है आपने। आइए कवि को मैं आमंत्रित करना चाहता हूं जो लोगों को उम्मीदें अगर इन्होंने बंधाई हैं तो ये उम्मीदों की प्रतिपूर्ति भी करते हैं, ये इंश्योरेंस करते हैं, ये उम्मीदों से आगे की बात बताते हैं। इंश्योरेंस वाले आप तो जानते ही हैं, मरने के फायदे भी तक बता देते हैं। तो ऐसे ही एक, और कहीं इंश्योरेंस वाले अगर जो मरने के फ़ायदे बताते हैं वो अगर कवि हो जाए तो वाह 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 क्या कहना। तो आइए आमंत्रित करते हैं ऐसे ही बड़े सुंदर से शायर अमिताभ शर्मा जी को आप सबकी जोरदार तालियों से।
बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
हाँ, सतमोला कवियों की चौपाल में उपस्थित सभी कवियों को हमारा प्रणाम।
जी।
और गजल के कुछ अशार रखते हैं सामने।
जी, अता फरमाइए।
मोहब्बत के जख्मों पे मरहम लगाना, मोहब्बत के जख्मों पे मरहम लगाना, मोहब्बत के जख्मों की तौहीन होगी।
हम्म हम्म आहा हा, बहुत सुंदर।
पिला मोहब्बत के जख्मों की तौहीन होगी, पिला दे मुझे तू नजर से साकी, ये दुनिया शराबों की शौकीन होगी।
हम्म बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
मोहब्बत के जख्मों की तौहीन होगी।
हम्म हम्म
और शेर है, जफाओं के बदले वफा दे रहे हो, जफाओं के बदले वफा दे रहे हो, सजा इन गुनाहों की संगीन होगी।
हम्म हम्म
मोहब्बत के जख्मों पे मरहम लगाना, मोहब्बत के जख्मों की तौहीन होगी। नयन ही नयन में इशारे हुए हैं, नयन ही नयन में इशारे हुए हैं, बिना खेल खेले ही हारे हुए हैं।
हम्म वाह, क्या बात कर
नयन ही नयन में इशारे हुए हैं, बिना खेल खेले ही हारे हुए हैं। और शेर है, अदा देख कर मेरे रश के कमर की, अदा देख कर मेरे रश के कमर की, फलक के शर्मसार तारे हुए हैं।
जी। हम्म तारे हुए, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, वाह वाह वाह।
नयन ही नयन में इशारे हुए हैं, बिना खेल खेले ही हारे हुए हैं। और शेर है, जिसे आरज़ू थी गले से लगा लूं, जिसे आरज़ू थी गले से लगा लूं, वही देखिए अब हमारे हुए हैं।
हम्म हम्म। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर,
नयन ही नयन में इशारे हुए हैं, बिना खेल खेले ही हारे हुए हैं। और शेर है, वो अमृत भरे दो गुलाबी से प्याले, वो अमृत भरे दो गुलाबी से प्याले, लबों से छुआ तो शरारे हुए हैं। नयन ही नयन में इशारे हुए हैं, बिना खेल खेले ही हारे हुए हैं।
बहुत सुंदर।
और शेर है, वो आए हैं पहलू में जब से हमारे, वो आए हैं पहलू में जब से हमारे, बहुत खूबसूरत नजारे हुए हैं।
जी जी। बहुत सुंदर।
नयन ही नयन में इशारे हुए हैं। और अंतिम शेर है, मेरी दिलरुबा ओ मेरी महजबी सुन, मेरी दिलरुबा ओ मेरी महजबी सुन, दिलो जान दोनों तुम्हारे हुए हैं। नयन ही नयन में इशारे हुए हैं, बिना खेल खेले ही हारे हुए हैं। और अंत में एक पंक्ति और बोलना चाहेंगे, एक छोटा सा शेर है कि शिकायत हो अगर मुझसे जुबान से बोल देना तुम, शिकायत हो अगर मुझसे जुबान से बोल देना तुम, मेरा खामोशियां अक्सर कलेजा चीर देती हैं।
हाँ हम्म।
Thank you very much, thank you.
हाय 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 हाय, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। हमने खोलने की बात की थी, आप तो चीरने पे उतर आए। सही भी है। प्रदीप चौहान जी जब इंतजार करेंगे तो अगर प्रेम नहीं मिलेगा तो चीरना और बागी बागी लोगों की पहचान होती है। आ, हमारे बीच में एक कवि अध्यापक के माध्यम से हो तो वो बेहतर हो सकता है, और वो कवि अध्यापक भी अलीगढ़ से आया हुआ है तो निश्चित तौर से कुछ ना कुछ अक्ल के ताले जरूर खोलेगा। मैं आमंत्रित करना चाहता हूं प्रदीप सिंह चौहान जी को आप सबकी जोरदार तालियों से।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
जी।
ये जो सर ने बात कही, बिल्कुल हम लोग तालों की नगरी से हैं <laughs> तो <laughs> ताले खोलने का काम तो खैर है ही है।
हम्म हम्म। जी जी।
मैं अब आप लोगों के समक्ष पहले एक गज़ल रखने की इजाज़त चाहता हूँ।
स्वागत।
जी।
कि अभी तमन्ना जगी हुई है, अभी तमन्ना जगी हुई है कि सांस भी संदली हुई है, अभी तमन्ना जगी हुई है।
हम्म आहा। हम्म
कहाँ अंधेरा पनाह ढूंढे, कहाँ अंधेरा पनाह ढूंढे, शमा दिलों की जली हुई है, अभी तमन्ना जगी हुई है।
आहा हा हा। वाह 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 वाह। हम्म
नहीं तुम्हारी खता नहीं है, नहीं तुम्हारी खता नहीं है, कहीं हमी से कमी हुई है, अभी तमन्ना जगी हुई है।
हम्म
अगला शेर कि अभी कुरे दो न जख्म मेरे, अभी कुरे दो न जख्म मेरे, अभी तबीयत हरी हुई है, अभी तमन्ना जगी हुई है।
हम्म आहा हा हा बहुत सुंदर बहुत सुंदर।
धन्यवाद सर। और सभी खुदा के नगर चलेंगे, सभी खुदा के नगर चलेंगे, चला चली नित लगी हुई है, अभी तमन्ना जगी हुई है।
बहुत सुंदर बहुत सुंदर।
हया बिकी है हर एक युग में, हया बिकी है हर एक युग में, हुजूर चौसर सजी हुई है, अभी तमन्ना जगी हुई है। जनाब दौलत अजीब शय है, जनाब दौलत अजीब शय है, कहाँ किसी की सगी हुई है, अभी तमन्ना जगी हुई है, कि सांस भी संदली हुई है।
हम्म
धन्यवाद। ये तो एक छोटी सी गज़ल हो गई और एक गीत रख कर मैं अपना स्थान लूँगा सर, सुनिएगा।
जी।
चले आओ चले आओ कि ये अरमां मचलते हैं, धन्यवाद। चले आओ चले आओ कि ये अरमां मचलते हैं, तुम्हारी याद के दीपक हमारे दिल में जलते हैं। चले आओ चले आओ कि ये अरमां मचलते हैं। न दिन को चैन है मुझको, न रातों में करार आए। बहुत बेरंग जीवन था जो तेरे बिन गुजारा है। मेरी नींदें मेरे सपने तुम्हारे साथ चलते हैं। चले आओ चले आओ कि ये अरमां मचलते हैं। तुम्हें अब भूल पाना तो मेरे काबू से बाहर है।
हम्म
यकीन तुम पर बहुत है, पर मुझे इस बात का डर है कि मौसम की तरह ही आज कल दिलबर बदलते हैं।
हम्म
चले आओ चले आओ कि ये अरमां मचलते हैं। आखिरी बंद है।
जी जी।
तुम्हारे दिल हमारे दिल की तड़पन को सनम पहचान जाओगे। अभी नाराज हो माना कभी तो मान जाओगे।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
सुना है इश्क की गर्मी से पत्थर भी पिघलते हैं।
हम्म
चले आओ चले आओ कि ये अरमां मचलते हैं।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत ही शानदार कविता पाठ रहा आपका, और जैसा कि उम्मीद थी अलीगढ़ से कि निश्चित कुछ ना कुछ संदेश देंगे, संदेश दिया है आपने कि किसी ना किसी दिन तो आप आएंगे और आ, हम तब तक आपका इंतज़ार करेंगे। तो इंतज़ार भी करने वाला कोई होना चाहिए। तो साथियों, ऐसे ही अलीगढ़ के एक और ऐसे साथियों, अगली कवित्री के रूप में आप सबके बीच में अलीगढ़ से पधारी हुई जिज्ञासा गोस्वामी जी को आमंत्रित करता हूं। आइए स्वागत करते हैं उनका जोरदार तालियों से।
धन्यवाद सर। बिना किसी भूमिका के दो लाइन, दो रचनाएं मैं अपनी पढ़ना चाहूँगी जो कि जीवन से जुड़ी हूँ।
जी।
मैं मैंने अपने जीवन से कितना चाहा है, कितनी आकांक्षा की है, वो मैं अपनी पंक्तियों के माध्यम से आपको बताना चाहूँगी।
हम्म जी।
नहीं चाहती सारा आकाश मेरा हो, नहीं चाहती सारा आकाश मेरा हो, मुट्ठी भर आकाश चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
निर्जीव पड़े अस्तित्व को, निर्जीव पड़े अस्तित्व को नर्म नाजुक सी फुहार चाहिए।
हम्म
नहीं चाहती शोर शराबे से भरी महफिलें, नहीं चाहती शोर शराबे से भरी महफिलें, जो खामोशी भी सुन सके, जो खामोशी भी सुन सके, मुझे वो हमनशी चाहिए।
हम्म वाह।
नहीं चाहती बंगला गाड़ी, नहीं चाहती बंगला गाड़ी, बस पैरों तले ज़मीन और सर पर छत चाहिए।
हम्म
नहीं चाहती चापलूसों की भीड़ हो पीछे, नहीं चाहती चापलूसों की भीड़ हो पीछे, मुझे एक बूढ़ा दरख्त चाहिए।
हम्म वाह, बहुत सुंदर।
नहीं चाहती ऐसी दिशाएं जो दिग्भ्रमित करें, नहीं चाहती ऐसी दिशाएं जो दिग्भ्रमित करें, मुझे जो मुझ तक पहुंचा दे, मुझे जो मुझ तक पहुंचा दे, बस वही एक मार्गदर्शक चाहिए।
हम्म हम्म
अंतिम पंक्ति इस रचना की, नहीं चाहती ऐसी चकाचौंध, नहीं चाहती ऐसी चकाचौंध जो अंधा कर दे, मेरे रास्ते में जो उजाला कर सके, मुझे बस वही एक दीप चाहिए।
जी। हम्म हम्म वाह।
धन्यवाद सर। और समय के अभाव के चलते मैं बिना किसी भूमिका के ही एक दूसरी रचना मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगी और आशा करती हूँ कि हर व्यक्ति के मन को स्पर्श करती हुई और ये हृदय तक जरूर पहुंचेगी, क्योंकि कहीं ना कहीं हर व्यक्ति का अनुभव इसमें शामिल है।
जी।
रंग बिरंगी ये दुनिया, रंग बिरंगी ये दुनिया, उस पर चलते फिरते ये रंग बिरंगे लोग।
हम्म हम्म
रंग बिरंगी ये दुनिया, उस पर चलते फिरते ये रंग बिरंगे लोग। कितनी ही कहानियों को पीछे छोड़, कितनी ही कहानियों को पीछे छोड़, नई कहानियों को गढ़ते ये सतरंगी लोग।
बहुत सुंदर।
अपने अपने कूचे से निकले, अपने अपने कूचे से निकले, कुछ जीते कुछ हारे लोग।
हम्म हम्म
इस माया रूपी दुनिया में कुछ खिलते कुछ बुझते लोग।
हम्म
इस माया रूपी दुनिया में कुछ खिलते कुछ बुझते लोग, कुछ रहस्यों के कटघरे में, कुछ रहस्यों के कटघरे में तो कुछ रहस्यों से पर्दा उठाते लोग।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
कुछ की बिकती हैं जिंदगियां, कुछ की बिकती हैं जिंदगियां, तो कुछ ईमान खरीदते लोग।
हम्म हम्म हम्म
क्या कहने।
कुछ बाजारों की शान शौकत में डूबे, कुछ बाजारों की शान शौकत में डूबे, तो कुछ गमों को खरीदते लोग।
वाह, अच्छी पंक्ति।
वाह,
कुछ की शामें झिलमिल सितारों से रोशन, कुछ की शामें झिलमिल सितारों से रोशन, तो कुछ जिंदगी तलाशते लोग।
झिलमिल वाह,
हम्म
कुछ ठोकरें मारते प्यार को, कुछ ठोकरें मारते प्यार को, तो कुछ आंचल को तरसते लोग।
मारते प्यार को, वाह,
हम्म
कुछ शोर शराबे में मस्त, कुछ शोर शराबे में मस्त, तो कुछ खामोशी से चीखते लोग।
शोर शराबे मस्त, वाह,
अंतिम पंक्ति, चलते फिरते सरपट दौड़ते, अपना ही वजूद तलाशते लोग।
जी जी,
बहुत अच्छे,
बहुत सुंदर,
चलते फिरते सरपट दौड़ते, अपना ही वजूद तलाशते लोग। रंग बिरंगी ये दुनिया, उस पर चलते फिरते ये सतरंगी लोग।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर,
बहुत सुंदर।
धन्यवाद।
बहुत सुंदर,
आपने जो सतरंगी लोग इस कविता में समाहित किए हुए हैं, वाकई जीवन में ऐसी विविधताएं देखने को मिलती हैं। जब कभी ऐसा होता है कि शायद आ, हमें देखने को मिलता है कि कुछ लोग शौकिया तौर पर चने खाते हैं तो कुछ लोग मजबूरी में चने खाते हैं।
सही बात,
हमें देखने को मिलता है कुछ लोग शौकिया तौर पर धूप में अपना बदन सेकते हैं तो कुछ लोग मजबूरी में दिन भर धूप में काम किया करते हैं। तो ये मजबूरियां भी होती हैं किसी की, वही किसी के शौक हुआ करते हैं। जीवन की ये विविधताएं रही हैं और आगे भी रहेंगी। मैं समझता हूँ कि हमें प्रयास करना चाहिए कि अपने साथ साथ में अपने आसपास के लोगों की भी जो अगर कोई मजबूरी है तो उसको दूर करें। आइए चलते हैं हम एक अगले कवि की ओर जो कुछ मुक्तक और कविताएं लेकर के हमारे बीच में फतेहपुर से आ चुका है। मैं बुलाना चाहता हूँ छोटे भाई राहुल कश्यप को, आप सबकी जोरदार तालियों से।
बहुत बहुत आभार संचालक महोदय और सतमोला कवियों की टीम चौपाल का हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ।
जी।
और माँ वाणी के चरणों पर एक छंद समर्पित करके काव्य पाठ का प्रारंभ करता हूँ।
जी, स्वागत है।
वागीश्वरी नाम तेरा जग प्रिय भुवनेश्वरी, सत्य शब्द लेखनी का मातु वर दीजिए।
हम्म।
हंस पे विराजी माता बुद्धि की प्रदाता आप, वाणी चाहूँ और गूंजे ऐसा स्वर दीजिए।
हाँ हाँ हाँ।
लेखनी से लिखूं सदा वेदना गरीबों की मैं, अहे मोह दूर कृपा मातु कर दीजिए। कंठ में विराजो मैया जीवन संवारो मैया, शब्द ज्ञान हाथ माथ आप धर दीजिए।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
और कलम और लेखनी का एक छंद पढ़ता हूँ कि हम कवि क्या है और कलम क्या है।
लिखते नहीं हम सत्ता के उपकारों को, दिनकर की संतानें सच को लिखते हैं।
हम्म
वाह
आचरणों को जीते खुददारी तन है अपना, कलम मयूरी से पंकज ही खिलते हैं।
वाह
सच का दर्पण दिखलाना ये कर्म हमारा, कलम से ही अपनी घावों को सिलते हैं।
वाह
गद्दारी के दामन से खुद को रखते कोसों दूर, माँ वाणी के आशीष हमें तब मिलते हैं।
बहुत सुंदर।
उत्तर प्रदेश की भूमि से हूँ और हमारे ईष्ट प्रभु श्री राम का आगमन है और वहीं से कुछ छंद प्रभु के श्री चरणों में समर्पित करता हूँ।
स्वागत स्वागत।
चार पंक्तियाँ सुनिएगा। निज प्राण वार कर जो निज जीवन वारा करते हैं, निज प्राण वार कर जो निज जीवन वारा करते हैं, वचनों के खातिर जो अपनों से हारा करते हैं, कंटक वन के कंटक भी फूल सभी बन जाते हैं, जिनके हिये में राम बसे हो सब काज संवारा करते हैं।
हम्म जी। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
प्रीत के प्रतीक राम सत्यता के पुण्य धाम, हम ढूंढे कहाँ कण कण में तो वास है, कोई ना सहारा प्रभु जग में हमारा यहाँ, हर क्षण हर पल आपसे ही आस है। राम नाम के बिना ये अधर है अधूरे से, राम नाम की ही इन अधरों में प्यास है।
आहा
कब से विराजे प्रभु तंबू में थे आप, आए निज धाम जन जन में उल्लास है।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
एक छंद और देखिएगा।
स्वागत।
वचनों को तोड़ा नहीं, धर्म को है छोड़ा नहीं, जन जन के हितकारी मेरे राम जी।
वाह
हम्म
वचनों को तोड़ा नहीं, धर्म को है छोड़ा नहीं, जन जन के हितकारी मेरे राम जी। चरणों की धूर से ही पाहन भी तर गए, केवट के नाव की सवारी मेरे राम जी।
जी।
मित्र के चरित्र को भी इत्र है बनाते प्रभु, मित्रता पे मित्र की है बलिहारी मेरे राम जी।
हम्म
प्रभु प्रेम से ही, प्रभु प्रेम से ही जग में है खुशियां सारी, हनुमंत ही एक ही फुलवारी मेरे राम जी।
सुंदर सुंदर।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर,
और कुछ एक छोटी सी पंक्तियां पढ़ता हूँ प्रभु के आगमन की। कर्म किया तो फल की इच्छा पूर्ण हुई है। हम सभी अवधवासियों पूरे देश के लिए गर्व की पंक्तियां सुनिएगा। कर्म किया तो फल की इच्छा पूर्ण हुई है, वर्षों की ये सबरी प्रतीक्षा पूर्ण हुई है। अरे सरयू के दोनों तट हर्षाए हैं, गाओ मंगल गान प्रभु अवध में आए हैं।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर,
नीति चली थी सिंघल की और कार सेवकों ने हुंकार भरी थी। नीति चली थी सिंघल की और कार सेवकों ने हुंकार भरी थी। अरे करने को विध्वंस बावरी सबने प्रभु की जय जयकार करी थी। देव भूप गंधर्व सभी ने अक्षत भिजवाए हैं, गाओ मंगल गान प्रभु अवध में आए हैं। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत सुंदर, बहुत ही शानदार। अवध में प्रभु आए हैं और हम आपके सभी के मन हर्षाए हैं।
आज के वीडियो सेगमेंट में हमारे आज के एपिसोड में जुड़ रही हैं कुशीनगर नगर से हमारे बीच में शिल्पी शर्मा। जरा जोरदार ताली के साथ हम उनका स्वागत करें। शिल्पी शर्मा,
नमस्कार मित्रों, आज के इस काव्य पाठ के शुभ अवसर पर मैं शिल्पी शर्मा कुशीनगर से आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। मैं उम्मीद करूँगी कि मेरे द्वारा गुनगुनाई हुई कुछ काव्य पंक्तियाँ आप सभी को पसंद आएंगी और मुझसे जो भी गलतियाँ होंगी आप मुझे अपनी छोटी बहन और बेटी समझकर क्षमा करेंगे। मैंने अपनी पहली कविता का शीर्षक रखा है प्रेयसी। शुरू करती हूँ। आओ नूतन से नूतन कहानी कहूँ, जो पुरातन को छोड़े जुबानी कहूँ, जो पुरातन को छोड़े जुबानी कहूँ। सात फेरों के वचनों को क्यों भूल कर प्रेमिका की पलक को सुखाने लगे, प्रेमिका की पलक को सुखाने लगे। राग अनुराग जीवन में जिससे भी हो, धर्म पत्नी से ज़्यादा किसी से न हो, धर्म पत्नी से ज़्यादा किसी से न हो। मानती हूँ सभी को है राधा ही प्रिय, मानती हूँ सभी को है राधा ही प्रिय, किंतु सीता का तप भी शिरोधार्य है, किंतु सीता का तप भी शिरोधार्य है। मान अपमान एक दूसरे का करें, किंतु अंदर की बातें न बाहर करें, किंतु अंदर की बातें न बाहर करें। उग्रता चाहे जीवन में जितनी भी हो, इंद्रियों पर नियंत्रण बनाए रखें, इंद्रियों पर नियंत्रण बनाए रखें।
सत्य संकल्प से जब हो पाणी ग्रहण, संग जिसके भी हो साथ उसके रहें, संग जिसके भी हो साथ उसके रहें, रंग जैसा भी हो रूप हो जायसी, मन में प्रतिमा बसे जैसे हो प्रेयसी, मन में प्रतिमा बसे जैसे हो प्रेयसी। और मैंने अपनी दूसरी कविता का नाम रखा है, शीर्षक दिया है, मेरी कल्पना के राम। यह कविता मैंने उस समय लिखी थी जब मेरी शादी खोजी जा रही थी और मेरे पापा जगह जगह जा रहे थे, लोगों से बात कर रहे थे। उस समय मेरे मन में जो आया मैंने वो गुनगुना कर लिखा था और मैं आप सभी के सामने प्रस्तुत करती हूँ। राम शब्द को समझ सकूँ इतनी मुझ में सामर्थ्य नहीं, राम शब्द को समझ सकूँ इतनी मुझ में सामर्थ्य नहीं, आज कल्पना करती हूँ मैं अपने राम में क्या चाहूँ, आज कल्पना करती हूँ मैं अपने राम में क्या चाहूँ। धीरज उनमें चाहूँ मैं राम सा, पर चंचलता हो कृष्ण की, धीरज उनमें चाहूँ मैं राम सा, पर चंचलता हो कृष्ण की। पिता की बातें सिरोधार, पिता की बातें सिरोधार, बन जाओ चाहे परशुराम, बन जाओ चाहे परशुराम। और आगे मैंने क्या कल्पना की थी, मेरे जीवन की ये कमियां, मेरे जीवन की ये कमियां दुर्जन समाज का शोर न हो, मेरे जीवन की ये कमियां दुर्जन समाज का शोर न हो। मेरे मन में जब पीड़ा हो, मेरे मन में जब पीड़ा हो, वे बिना बताए समझ जाएं, वे बिना बताए समझ जाएं। और आगे चलते हुए मैंने रंग के बारे में क्या सोचा था, श्यामल गौर रंग हो जैसा, केस पास घुंघराले हों, श्यामल गौर रंग हो जैसा, केस पास घुंघराले हों, भुजबल उनका हो सिंह सदृश, भुजबल उनका हो सिंह सदृश, होठों पर छाई लाली हो, होठों पर छाई लाली हो। और अंतिम पंक्तियों की ओर चलते हुए, नेत्र ज्योतिषा बंधन हो, परिवार पलक सी छाया दे, नेत्र ज्योतिषा बंधन हो, परिवार पलक सी छाया दे, वे मेरी नींद में सो जाएं, वे मेरी नींद में सो जाएं, मैं प्रेम धार में बह जाऊं, मैं प्रेम धार में बह जाऊं।
और जैसा कि मैं अभी आप सभी मित्रों को बताना चाहती हूँ कि कल मेरी बेटी का जन्मदिन है और वो पूरे एक साल की हो गई। अभी मैं थोड़ी देर पहले कुछ उसके बारे में गुनगुना रही थी, तो मैं दो पंक्तियाँ आप सभी मित्रों को सुनाते हुए अलविदा कहूँगी। जादू की पुड़िया है मेरी गुड़िया, वो जादू की पुड़िया सी है मेरी गुड़िया, वो चाय की चुस्की सी मम्मी मैं उसकी हूँ, चाय की चुस्की सी मम्मी मैं उसकी हूँ। और इसी के साथ मैं आप सभी मित्रों से विदा लेती हूँ।
तो आज हमारे बीच में बहुत ही मैं हृदय से स्वागत करना चाहता हूं ऐसे अपने डॉक्टर मित्र डॉक्टर दिवेश गुलाटी जी का, जो अस्थि रोग विशेषज्ञ हैं। और आज मैंने उनको विशिष्ट एक दर्शक के नाते विशिष्ट अतिथि क्रम में उनको बुलाया है, क्योंकि एक कवि दूसरे कवि की बात समझता है और वाह वाह भी बड़ी अच्छी कर देता है, तालियां भी पीट देता है। लेकिन मैं एक आकलन करना चाहता था कि एक ऐसे क्लिष्ट क्षेत्र के और समाज के क्षेत्र के प्रतिनिधि डॉक्टर साहब को बुलाया जाए, डॉक्टर दिवेश गुलाटी जी को बुलाया जाए कि आपने कविताएं सुन रहे हैं, अभी आप और सुनेंगे, तो आपको आज की इन कविताओं से आपका जो प्रोफेशन है मेडिकल का है, लोक जन सेवा का एक उचित माध्यम है। आप अनेक ज़रूरतमंदों को जिनके पास पैसों का अभाव होता है, आप उनका इलाज ऑपरेशन फ्री करते हैं। तो मैं ऐसे अपने परम मित्र डॉक्टर दिवेश गुलाटी जी से मैं दो विषय पे मैं उनसे जानकारी और चाहूँगा। एक तो आपका आज की हमारे tv शो की कविताएं आपको कैसी लगी, और दूसरा आप किस प्रकार एक मानव मन को चिकित्सा क्षेत्र में टटोलते हुए अपना कार्य कर रहे हैं। डॉक्टर दिवेश गुलाटी जी।
नमस्कार, मैं प्रवीण जी का हृदय से आभारी हूँ कि मुझे यहाँ सम्मिलित होने का मौका दिया और इन बड़े-बड़े कवियों के बीच में बैठकर मैं एक ही बात कह सकता हूँ कि मैं ये एक बहुत बड़ा स्ट्रेस रिलीवर है।
<laughs>
ये मैंने कभी उम्मीद नहीं की थी कि मैं भी कभी कविता को अप्रिशिएट कर पाऊँगा, ये मैंने कभी नहीं सोचा था। लेकिन आज यहाँ पर आके मैं बहुत ही बहुत ही खुश हूँ और मेरा दिल जो है वो आपके लिए वाह वाही से भरपूर है।
धन्यवाद।
धन्यवाद। डॉक्टर दिवेश जी, एक चीज़ मैं, क्योंकि मतलब बड़ा, क्योंकि एक तो होता है कि दो चीज़ बड़े बोलते हैं, इसको अपवाद मतलब इसको मजाक में मत लीजिएगा कि भाई अस्पताल के और कोर्ट के चक्कर कभी ना लगवाए भगवान। और अभी हुआ ऐसा, और कई बार मतलब हम तो सरस्वती पुत्र हैं, हैं पता नहीं क्या मतलब सरस्वती पुत्र है, सरस्वती पुत्र की जबान तो सफ़ेद होनी चाहिए, हमारी काली हो गई। मैं अभी आपकी जीवन संगनी एक मीटिंग मिली, मैंने कहा भाई तुमने बताया नहीं पतिदेव डॉक्टर हैं, कहते हैं हाँ वो अब आर्थो के। मैंने अच्छा फिर तो कभी हड्डी वड्डी टूट गई तो काम आएगा मामला। और जवान इतनी ऐसी थी, अगले दिन ही श्रीमती जी की टांग टूट गई। <laughs> श्रीमती जी की टांग टूट गई। तो अब आप बताओ कि जो एक कवि होता है ना, मैंने आज तक प्रवीण आर्य के साथ कभी उपनाम नहीं लगाया। मैंने इसलिए नहीं लगाया प्रवीण आर्य के साथ उपनाम कि कोई कवि जैसे कि प्रवीण आर्य पुरोधा, प्रवीण अटल, क्योंकि लगाओ ना तो वैसे जो अपने परिचित भी लोग होते हैं ना, वो उससे चार कदम और पीछे हट जाते हैं, कहते हैं अरे यार इसने आया, ये कम से कम दो चार सुना के जाएगा। तो आपको ऐसा तो नहीं लगा कि यार मुझे जबरदस्ती ऐसा बिठा दिया गया?
नहीं नहीं, मुझे बहुत आनंद आया, बहुत आनंद आया सम्मिलित होकर यहाँ पर।
अच्छा अच्छा, चलिए बहुत बहुत आपका आभार।
धन्यवाद आपका।
नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल मित्तल, चेयरमैन सतमोला ग्रुप। मैं जैसे आप सब लोग जानते हैं कि 2004 के अंदर मैंने सतमोला कवियों की चौपाल आरंभ करा प्रवीण आर्य जी के साथ मिलके। तो हमारा उद्देश्य दोस्तों यही था कि जो आज ये काव्य पाठ है, जो ये ये बुद्धिजीवी वर्ग जो ये सुंदर काव्य पाठ हम लोग करते हैं, तो वो धीरे धीरे आज के ज़माने में लुप्त ना होता जाए। जो आज मॉडर्नाइजेशन चल रहा है, जितना tv पे हम और भी चीज़ें बढ़ती जा रही हैं, तो ये ना हो कि हमारी पुरानी जो ये एक sanskar थे, पुरानी सभ्यता थी, कविता पाठ था, वो धीरे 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 ये लुप्त होता जा रहा था। तो इसीलिए हम दोनों ने मिलकर 2004 के अंदर सतमोला की कवियों की चौपाल आरंभ करी, जिसके अंदर हम ऐसा प्लेटफॉर्म देते रहे हैं जिसके अंदर नए से नए कवि जो भी कवि काव्य पाठ उसमें करना चाहे उसका स्वागत करते हैं हम लोग, उन्हें मौका देते हैं नए नए कवियों को। और आप लोगों से यही निवेदन है कि जो भी चाहे आप पहली बार काव्य पाठ करते हैं तो आप सब सतमोला कवियों की चौपाल के प्लेटफॉर्म पर आएँ, आप लोगों का स्वागत है। उसके अंदर आप अपनी मौलिक कविताओं को सुनाएं, उनके अंदर जो भी कमी होगी तो हमारे पुराने जो एक्सपीरियंस कवि हैं वो उनको सुधारेंगे और आपको और इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। आपसे निवेदन है कि सतमोला कवियों की चौपाल में आएँ और अपना काव्य पाठ करें।
तो आपको आज का ये कार्यक्रम कैसा लगा सतमोला कवियों की चौपाल का, ज़रूर अपनी राय स्क्रॉल पर चल रहे व्हाट्सअप नंबर nine seven triple one eight two one eight three पर हमें ज़रूर भेजें। आपकी एक एक राय, एक एक आपका सुझाव हमारे लिए बड़ा अमूल्य, हमारी निधि बन जाता है। उससे हम अपने कार्यक्रम में अनेक प्रकार के परिवर्तन भी करते हैं, सकारात्मक परिवर्तन करते हैं। दूसरी बात, आप अनेक वर्षों से हमारा कार्यक्रम निरंतर देख रहे हैं। सतमोला कवियों की चौपाल में 20 वर्ष से चल रहा ये काव्य अनुष्ठान है। सतमोला कवियों की चौपाल में कोई बैरिकेडिंग नहीं है, कोई बीच में आ, अनेक कोई द्वार नहीं है, केवल एक ही द्वार है। केवल आप व्हाट्सएप पे आप हमें संदेश भेजें कि हम आप जुड़-, जुड़ना चाहते हैं। हम प्रारंभिक रूप से 5 वर्ष के लिए सदस्य बनाते हैं, 5 वर्ष के लिए सदस्य बनाते हैं। और वो बात अलग है कि का अनेक हजारों लोग 5 वर्ष के बाद पुनः फिर 5 वर्ष के सदस्य बनते हैं। 5 वर्षों में आप 10 बार काव्य पाठ कर सकते हैं हमारे tv शो पे, 7-8 मिनट का टाइम दिया जाता है। एक बात आपको ध्यान रखनी होगी, आपके 6 महीने पूरे होंगे तो आपको खुद मुझसे बात करनी होगी, आपको मुझ पे मुझे संदेश भेजना होगा व्हाट्सएप पर कि मुझे 6 महीने कंप्लीट हो गए हैं, फिर हम आपके बुलाने की प्रक्रिया पूरी करते हैं। ये केवल मात्र tv शो नहीं है, ये एक कविता काव्य रूप में हम एक दूसरे से संवाद करते हैं, अपना विचारों का संप्रेषण करते हैं। साथ ही साथ आपकी कविताओं के शोधन का भी काम यहाँ पर वरिष्ठ कवियों के द्वारा किया जाता है। हम आपको चलते हुए काव्य पाठ में नहीं टोकते हैं, बाद में आपको समझाया जाता है, गूगल मीट पर समझाया जाता है कि ये चीज़ ऐसे प्रस्तुति हो सकती थी, ये शब्द ये यहाँ मात्रात्मक दोष होता है। ये एक तरह से काव्यशाला भी है, ठीक है, काव्यशाला यानी पाठशाला। आप इस हम, हमारे साथ जुड़ते हैं क्योंकि हमने कविता सुन करके, चाहे वो रंजीत मेहता जी की कविता सुनी हो, चाहे वो दास आरोही आनंद की कविता सुनी हो, चाहे अंशु छोकर की कविता सुनी हो, आपकी इन लोगों की कविताएं सुन सुन करके आपके अंदर भी एक कवि जन्म लेता है। हम उस कवि जो जन्म लेता है, नवांकुर जिसको बोलते हैं, उसको हम उस पर पत्थर नहीं रखते, उसको हम उभरने का अवसर देते हैं। जरूर नहीं एकदम पानी डाल दिया जाए, खाद डाल दी जाए, उसको उचित रोशनी प्रकाश की व्यवस्था हो, थोड़ा सा जल भी मिले, वो काम मात्र सतमोला कवियों की चौपाल करती है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यदि आपको हम पे विश्वास बनता है तो स्क्रॉल पर चल रहे number nine seven one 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 eight two one eight three पर आप हमें संपर्क कर सकते हैं, हमारी टीम के साथ संपर्क कर सकते हैं, जो हमारे मानद निदेशक इतने हैं उनसे संपर्क कर सकते हैं। तो आपका हमारा परस्पर ये रिश्ता बना रहे। सतमोला कवियों की चौपाल में फिर मिलते हैं अगले सप्ताह नए कवियों के साथ सतमोला कवियों की चौपाल में।
सीएम साहब हमारे तीस विधायक अपोजिशन पार्टी में चले गए। अब आप सीएम नहीं रहे।
तो अब नया सीएम कौन बन रहा है? Tell me.
सतमोला खाओ, कुछ भी पचाओ।